दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि जिन लोगों का kidney transplant होता है उनमें से 40% मर्दों के अंदर सेक्सुअल प्रॉब्लम आती है।
तो यह दिक्कत
क्यों आती है और इसका निदान क्या है, इसी टॉपिक के ऊपर हम डिटेल से बात करेंगे। तो दोस्तों, जो भी चैनल के ऊपर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें, जिससे आने वाली वीडियो का लिंक आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, अगर हम बात करें तो यह जो समस्या है बहुत बड़ी समस्या भी नहीं है और इसको हम छोटी समस्या भी नहीं कह सकते हैं। डॉक्टर से इसके बारे में खुल करके बात नहीं कर पाते हैं, उसकी वजह से बहुत बड़ी हो जाती है और कई कई घरों में तो दिक्कत बहुत ज़्यादा आगे तक बढ़ जाती है।
क्योंकि
तो दोस्तों, यह इतनी बड़ी और ना ही इतनी लाइलाज बीमारी है कि इसका हम कोई निदान नहीं कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले हमें थोड़ा सा अपने माइंड को स्टेबल करना होता है।
दोस्तों
जो इसका निदान है उसके लिए हमें सबसे पहले तो फ्रैंकली माइंड से अपने डॉक्टर से बात करनी होती है कि जो हमारी समस्या है वो हम डिटेल से उसको अपने डॉक्टर से एक्सप्लेन करें, जिससे कि इसका निदान हो। तो इसके काम होने के जो कारण होते हैं वो नॉर्मली ज़्यादातर तो उन पेशेंटों के अंदर देखा जाता है जिन लोगों का लंबे टाइम तक डायलिसिस होता है और उसके बाद में वो ट्रांसप्लांट करवाते हैं, तो उसके जो भी रिपोर्ट होते हैं वो नॉर्मली इम्प्रूव हो जाते हैं, लेकिन जो ये सेक्सुअल एक्टिविटी की जो प्रॉब्लम है ये ज़्यादा इम्प्रूव नहीं हो पाती और इसके अंदर दिक्कतें रह जाती है। दोस्तों, ये होता इसलिए है कि जब डायलिसिस के टाइम पर आपके अंदर वीकनेस बहुत ज़्यादा आ जाती है और जो हमारी ब्लड सप्लाई करने की जो वेन्स होती है वो कमज़ोर हो जाती है, जिसके कारण हमारा जो सेक्सुअल पार्ट होता है वहाँ तक ब्लड की सप्लाई प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाती है, इस वजह से ये दिक्कतें होती है। लेकिन जब ट्रांसप्लांट हो जाता है तो उसके अंदर सभी हमारी मसल्स होती हैं वो अच्छे से इम्प्रूव हो जाती हैं, लेकिन जो हमारे सेक्सुअल पार्ट तक ब्लड को सप्लाई करने की जो वेन्स होती है उनकी इम्प्रूवमेंट इतनी अच्छे से नहीं हो पाती है, तो उस वजह से कई बार दिक्कत रह जाती है। और इसका दूसरा कारण होता है कि जिन लोगों के अंदर हीमोग्लोबिन की कमी होती है, जिन्हें एनीमिया होता है, उनके अंदर भी अक्सर ये प्रॉब्लम फेस होती है। दोस्तों, इसके अलावा हमारे ट्रांसप्लांट की कुछ मेडिसिन होती है, जिसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट मेडिसिन जैसे मेडिसिन है, उसका कारण भी हो सकता है। हमारा एक स्टेरॉइड चलता है वाइसोलोन के नाम से या फिर प्रेडनिसोल के नाम से, इसकी भी दिक्कत हो सकती है। और साथ में जैसे हाइपरटेंशन की मेडिसिन जिन पेशेंटों की चल रही होती है उनके अंदर भी ये समस्या अक्सर फेस होती है। अगर आप डॉक्टर के टच में रहते हैं तो हमारे डॉक्टर के पास में बहुत से अल्टरनेट होते हैं। हमारी रिपोर्ट के अनुसार वो हमारी मेडिसिन को बंद तो नहीं कर सकते, लेकिन उसके अंदर कुछ चेंजिंग करके जो हमारी समस्या है उसका निदान वो कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए ज़रूरी होता है कि एक तो हम फ्रैंकली अपने डॉक्टर से इसके बारे में बात करें और दूसरा हम टाइम टू टाइम डॉक्टर के टच में रहें और फॉलोअप के लिए हम जाते रहें, तो यह जो समस्या है इसका भी निदान हम कर सकते हैं। दोस्तों, इससे यह जो समस्या है इससे हमें कभी घबराना नहीं चाहिए और हमें साइकोलॉजी के रूप से भी अपने आप को प्रिपेयर करना होता है। ज़्यादा हमें टेंशन में नहीं रहना होता और हम यह जो समस्या है इससे हम बाहर निकल सकते हैं। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है मैं इसको यहीं पर समाप्त करना चाहूँगा और जल्द ही एक नए टॉपिक के साथ एक नया एक्सपीरियंस आप लोगों से शेयर करूँगा। तो तब तक के लिए मुझे दे इजाज़त, नमस्कार।